हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PKB EduGyan में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे NEET expected cut off 2021 के बारे में। तो गवर्नमेंट MBBS कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको कितने नंबर होने चाहिए या फिर आपकी रैंक है कितनी होनी चाहिए तो आपको government college मिल सकता है। तो जो भी यहाँ पे एनालिसिस किया गया है वो आपकी पिछली कट ऑफ यानी कि 2020 की कट ऑफ के अकॉर्डिंग किया गया है। और जो आपकी सीट जो सीट्स है वो इंक्रीमेंट हुई है OBC और EWS कैटेगरी के लिए, उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे एक्सपेक्टेड जो रैंक है और मार्क्स बताए हैं जो कि आपका स्कोर सेफ मान सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जनरल कैटेगरी के लिए। तो अगर आपकी रैंक 12,000 और मार्क्स 615 प्लस है तो आप इसमें आपको government college मिल सकता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसा कि यहाँ पे मैंने दो रैंक लिख रखी है और दो मार्क्स लिख रखे हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा काउंसलिंग का आपका दो राउंड होते हैं, राउंड वन और राउंड टू। तो राउंड वन और टू दोनों की मैंने Expected Cut off लिख रखी है। जनरल कैटेगरी की बारह हज़ार फर्स्ट राउंड की रैंक है और पंद्रह हज़ार आपकी हो सकती है सेकेंड राउंड की। 615 और 610 प्लस आपकी जनरल कैटेगरी के लिए स्कोर है वो सेफ रहेगा। आप इसके अंदर प्लस माइनस फाइव करके मान सकते हैं, एक्सपेक्टेड है ये जो भी डाटा यहाँ पे दिया गया है प्लस माइनस फाइव करके आप इसको मान लीजिएगा। नेक्स्ट EWS कैटेगरी की बात करें तो 15,000 फर्स्ट राउंड और 18,000 सेकंड राउंड की और 610 और 602 प्लस क्या है इसके मार्क्स रहेंगे। OBC कैटेगरी की बात करें तो OBC में 16,000 और 21,000 और यहाँ पे 605 प्लस और छः सौ पचानवे, सॉरी पाँच सौ पचानवे प्लस यहाँ पे फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड तो राउंड की कट ऑफ रहेगी, एक्सपेक्टेड है। नेक्स्ट क्या है, एसएससी कैटेगरी की बात करें तो बहत्तर हज़ार और एट्टी फाइव थाउजेंड और फर्स्ट राउंड की जो मार्क्स हैं वो रहेंगे 515 और सेकंड राउंड की रहेगा 500 प्लस। अगर आपके मार्क्स हैं तो आपको गवर्नमेंट MBBS कॉलेज मिलने के चांसेस हैं। नेक्स्ट क्या है, एसटी कैटेगरी की फर्स्ट राउंड की बात करें तो एक लाख और 485 प्लस मार्क्स हैं और एसटी कैटेगरी की बात करें तो एक लाख दस हज़ार मान के चल सकते हैं और चार सौ पचहत्तर प्लस मार्क्स हैं तो आपको गवर्नमेंट MBBS कॉलेज मिल जाएगा। तो ये थी कुछ एक्सपेक्टेड आइडिया जो कि आपको पसंद आया होगा। तो अगर आप का मार्क्स इनमें से हैं तो आप काउंसलिंग के टाइम में अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और आपको government college है वो मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतने ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ। Thank you guys.